हाय एवरीवन, नॉर्मल suji ka halwa तो आपने बहुत बार खाया होगा। आज हम बनाएंगे बीटरूट सूजी halwa. ये halwa स्वादिष्ट तो है ही, साथ ही साथ हेल्दी भी है। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही डिलीशियस और स्वादिष्ट हलवे की recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो इस हलवे को बनाने के लिए ना यहाँ मैंने एक बीटरूट ले लिया था बड़े साइज़ का, जिसे मैंने छील करके ना छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। ये देखिए, इस तरह का लाल बीटरूट ही हमें चाहिए, तभी हलवे का रंग ना बहुत ही बढ़िया आएगा। अब इसे ना ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो लगभग पाँच से छः बड़े चम्मच पानी ऐड करके ना मैंने एकदम फाइन पेस्ट इसका तैयार कर लिया है। ये देखिए, अब इस पेस्ट को ना हम एक बार छान लेते हैं ताकि इसमें कोई बड़ा चंक रहेगा ना तो वो निकल जाएगा। तो इस तरह से बड़ी छलनी से ना अच्छी तरह से दबाते हुए हमें छानना है ताकि सारा जो पल्प है वो एकदम अच्छी तरह से छन जाए और एकदम स्मूथ पेस्ट ना हमें मिल जाए। तो ये देखिए, थोड़ा सा बस लेफ्ट ओवर बचा है। तो ये जो है इसे हम एक बार माप लेते हैं। तो एक कटोरी ले रही हूँ मैं, जिससे मैं सारा माप करने वाली हूँ। इस कटोरी से मापने से ये देखिए, एक कटोरी यहाँ मैंने बीटरूट का जो जूस है ना वो निकाला है। तो जिसको वापस से हम डाल देंगे सॉस पैन में और अब इसमें ऐड करेंगे उसी कटोरी से माप करके दो कटोरी पानी। तो टोटल ना यहाँ पर तीन कटोरी बीटरूट का जूस तैयार हो गया है। इसे गैस पर चढ़ा देंगे और इसमें ना फ्लेवर के लिए मैं थोड़ा सा इलायची डाल रही हूँ। इलायची के दानों को ना मैंने कूट लिया था, आप चाहें तो इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे एक उबाल दे, आने देंगे ताकि जो बीटरूट का जूस है ना वो पक जाए और कच्चा ना रहे। तो ये देखिए, इसमें एक उबाला आ गया है, बस इतना ही हमें कुक करना है। अब क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ना साइड पर अभी रख देते हैं। अब halwa बनाने के लिए यहाँ मैंने आधा कप घी का इस्तेमाल किया है। आप देख सकते हैं कि सेम कटोरी से ना मैंने सारा मेज़रमेंट किया है। तो आधा कटोरी घी में से ना दो चम्मच घी इसमें मैंने डाल दिया है और यहाँ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू और किशमिश ली है। आप जो भी ड्राई फ्रूट पसंद करते हैं या आपके घर में खाना पसंद करते हैं सारे, आप वही डालें। तो मेरे घर में ना काजू और किशमिश का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। तो इसे हल्का सा रोस्ट कर लेने से ना हलवे का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हल्का भूनने के बाद इसे मैंने निकाल लिया है और घी बाकी का जो था वो डाल दिया है। बस एक बड़ा चम्मच घी ना, बड़ा चम्मच नहीं, एक छोटा चम्मच के करीब घी ही मैंने बचा लिया है, जिसका इस्तेमाल हम आखिर में करेंगे। अब उसी कटोरी से माप करके यहाँ मैंने एक कटोरी सूजी डाली है। यानी जो भी माप है ना सेम कटोरी से आप लीजिएगा तो आपका halwa परफेक्ट मेजरमेंट से बनेगा। अब ना मीडियम फ्लेम रखते हुए लगातार चलाते हुए ना हमें सूजी को भून लेना है ताकि सूजी अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए और इसका एकदम दाना दाना जो है ना खिल जाए। तो इस प्रोसेस में आपको पाँच मिनट का समय लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा सूजी भूनने में। तो ये देखिए, पाँच मिनट भूनने के बाद आप सूजी का टेक्सचर देख सकते हैं, एक एक दाना जो है ना एकदम अच्छी तरह से भून हो चुका है। और तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को लो करेंगे और जो बीटरूट का जूस हमने तैयार किया था ना वो सारा जूस हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से ना मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे मिक्स करने से ना सूजी में कभी भी लम्स नहीं पड़ेंगे। तो यहाँ सारा जूस देखिए मैंने ऐड कर लिया है और अब हम फ्लेम को हल्का सा बढ़ा देंगे, मीडियम पे कर देंगे और इसे ना अच्छी तरह से पका लेंगे। यानी कि जूस जो है सूजी को अच्छी तरह से, माने सूजी जो है जूस को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर ले।
तो थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि सूजी ना पानी को सारा एब्जॉर्ब कर लेगी और थिक हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से। तब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी ना यहाँ मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम ली है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं ना तो जितनी आपने सूजी ली है उतनी ही आप चीनी इसका इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। तो अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, तो जैसे ही हम चीनी को मिक्स करेंगे देखेंगे चीनी अपना पानी छोड़ने लगेगी और halwa ना वापस से हल्का सा पतला हो जाएगा। तो अभी हम इसमें ड्राई फ्रूट जो हमने भून कर रखे थे वो डाल देंगे और जो एक चम्मच घी हमने बचाया था ना वो डाल देंगे। आखिर में घी ज़रूर से डालिएगा, ये हलवे में वो इफेक्ट डालता है ना जो पहले का आधा कटोरी घी नहीं डाल पाता। अब इसे ना अच्छी तरह से पहले हम मिक्स कर लेते हैं, ये देखिए इस तरह से, और फ्लेम को एकदम लो पे कर दिया है अब मैंने। और लो फ्लेम पर ना अब हम इसे कवर कर देंगे दो से तीन मिनट के लिए, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। बस दो से तीन मिनट में ही ना हमारा halwa एकदम परफेक्टली बन करके तैयार हो जाएगा। और ये देखिए इसका लुक और कलर देख सकते हैं, कोई भी हमने एक्स्ट्रा फूड कलर या कुछ भी ऐड नहीं किया है, कितना बढ़िया halwa बन करके तैयार हुआ है। तो इस हलवे को आप ना जितनी भी देर रखें ये जूसी ही रहेगा, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो इस हलवे को आपको ना बार बार गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसे रख करके ना सुबह से शाम तक खा सकती हैं। आई होप आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। और साथ ही अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.